नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Cricket with Narayan के साथ। तो गाइज हम हमेशा की तरह लेकर आए Cricket के तीन बड़े न्यूज़, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना।
Number one guys, Sourav Ganguly ने Rohit Sharma और Virat Kohli को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। Sourav Ganguly ने कहा कि मेरे ओपिनियन में बोथ Rohit Sharma और Virat Kohli की जगह बनती है टी ट्वेंटी Cricket में, और मुझे तो कोई भी रीजन दिख नहीं रहा है दोनों को बाहर रखने का टी ट्वेंटी Cricket से। Virat Kohli ये अच्छे फॉर्म में था I P L में और Rohit Sharma एक अच्छा टी ट्वेंटी प्लेयर है, इसलिए मुझे अगर पूछोगे तो मुझे ऐसा लगता है कि दोनों को खिलाना चाहिए और आपको सबसे बेस्ट प्लेयर पिक करने हैं टीम के लिए, फिर मैटर नहीं करता कि कौन प्लेयर्स है। Sourav Ganguly ने आगे यंगस्टर्स को लेकर कहा कि उन्हें भी लगातार टीम में खिलाना चाहिए और उन्हें भी लगातार परफॉर्मेंस करके दिखाना होगा जितने भी उन्हें चांसेस मिलेंगे, और आपको दिखाना होगा कि आपके पास टैलेंट है इंटरनेशनल Cricket खेलने का, क्योंकि सिर्फ पंद्रह प्लेयर ही आप पिक कर सकते हो स्क्वाड में और उसमें से ग्यारह खेल सकते हैं। सो हमेशा कोई ना कोई प्लेयर मिस हो जाएगा और मैं श्योर हूँ कि जो अच्छा खेलेगा लेकिन फिर भी मिस आउट हुआ है तो उसका टाइम बाद में जरूर आएगा। सो प्लेयर्स को परफॉर्मेंस के साथ थोड़ा वेट करने की भी जरूरत है। Number two guys, Mohammad Kaif ने इंडिया Cricket टीम को लेकर एक बड़ा स्टेटमेंट दिया। Mohammad Kaif ने कहा कि MS Dhoni ने काफी अच्छा किया है इंडिया टीम के लिए, लेकिन मैं बिलीव करता हूं कि Rohit Sharma भी एक अच्छा कैप्टन है और इंडिया के पास राहुल द्रविड़ है जो कोच है। सो मुझे नहीं लगता कि इंडिया को किसी और चीज की जरूरत है। हाँ, ये बात सच है कि हम MS Dhoni को मिस करते हैं क्योंकि उसने अच्छा किया है आई सी सी इवेंट्स में, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि Rohit Sharma एक अच्छा प्लेयर है जो कि टीम को फॉरवर्ड लेके जा सकता है और इंडिया के पास रिसेंटली अच्छे प्लेयर भी है और ये टीम मुझे लगता है डेफिनेटली आई सी सी इवेंट जीत सकती है। और इंडिया ने last T twenty world cup में मिस्टेक किए थे जो ऑस्ट्रेलिया में हुआ था। इंडिया ने Ravichandran Ashwin को पिक किया था चहल के पहले और चहल ये मेन बॉलर था इंडिया का टी ट्वेंटी में, लेकिन फिर भी आपने चहल को ड्रॉप कर दिया और ये इंडिया ने बेसिक मिस्टेक्स की थी और इसलिए आप MS Dhoni की हमेशा बात करते हो क्योंकि उसे पता है कि क्या प्लेइंग इलेवन खिलाना है और जो मेजर स्ट्रेंथ है धोनी की वो हमेशा बैक करता है उसके प्लेयर्स को, और यही चीज इंडिया टीम मिस कर रही है रिसेंटली। इंडिया ने थोड़ा प्लेयर्स को बैक करना चाहिए, इंडिया ने प्लेयर्स को वो फ्रीडम देना चाहिए कि अगर आपके दो तीन मैचेस खराब भी हो गए तो भी आपको बैक किया जाएगा और इस चीज से प्लेयर का कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है और वो अच्छा परफॉर्मेंस करता है। और यही सबसे बड़ा रीजन है कि MS Dhoni ये किसी भी प्लेयर से अच्छा परफॉर्मेंस निकाल के लेता था। Number three guys, Aakash Chopra ने फैब फोर को लेकर एक शॉकिंग स्टेटमेंट दिया। Aakash Chopra ने कहा कि केन विलियमसन और जो रूट ये ऑब्वियसली फैब फोर में है और स्टीव स्मिथ जिसका एवरेज फिफ्टी के ऊपर है इसलिए वो भी है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि Virat Kohli अब ये फैब फोर का हिस्सा नहीं है, इसलिए रिसेंटली मुझे ऐसा लगता है कि फैब फोर ये अब नहीं रहा है, अब सिर्फ फैब थ्री रहा है और आप फैब थ्री में बाबर आजम को भी ऐड करने का सोच सकते हो, लेकिन रिसेंटली उसे उसमें ऐड करने के लिए रन मारने की जरूरत है टेस्ट Cricket में, इसलिए वो भी अभी पार्ट नहीं ले सकता फैब फोर के लिए। Virat Kohli ने अगर कुछ रन बना दिया तो वो फिर से आ सकता है इस लिस्ट में।
चलिए गाइज आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।